हलो फ्रेंड्स हमारे चैनल हेल्ट टिप्स ग्यांगी हिंदी में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज कल बिजी लाइक स्ट्राइल होने की वज़ा से महीलाएं फुद की सुन्दरता और हेल्ट को इग्नोर करती हैं चाहे वो फिर कोई मैल हो या फीमेड हम अपने आसपास कुछ ऐसी महीलाओं को भी देखते हैं जिनकी कम उम्र होने पर भी वो बड़ी उम्र की नजर आती है वो इसली क्योंकि वो अपुद को संतूली ताहार नहीं दे पाती और अपनी हेल्ट और तव्चा का सही धंग से खयाल नहीं रख पाती खुद की देख भाल सही धंग से ना रख पाने के कारण जहां एक और हमारी हेल्ट अच्छी नहीं रह पाती और बहुत सारी विमाजिया हमें घेड लेती हैं वहीं हमारी तव्चा भी मुड़शाई हुई रूखी सूखी नजर आने रखी है तो आज की इस वीडियो में बताई गए टिप्स को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप खुद को लंबी उम्र में भी जमा और सुन्दर बना सकते हैं इसके लिए मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिने फॉलो करके आप अपनी सुन्दर्टा को हमेशा के लिए भरकरार रख सकते हैं तो आगे जानेंगे हम इन टिप्स के बारे में लेकिन इसे पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारे चैनल हेल्ट टिप्स गयाने नहीं हिंदी को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीचिए और साथ में बेल आइकन यानी घंटी को भी ज़रूर दबाएए जिससे आप हमारी रेगुलर वीडियो की नोटिफिकेशन मिस नहीं कर पाएगे फॉस्ट टिप सब्सक्राइब को हरे पत्तेदार सब्सक्राइब की मात्रा बहुत ज्यादा भरपूर होती है इसमें मिनिरल्स की मात्रा बहुत ज्यादा पाई जाती है यह हमारी स्किन को हेल्दी बनाए रखने के लिए बहुत अच्छी होती है यह तवचा को टाइट रखने के साथ साथ आपकी स्किन में भी एक यंग यॉद्फिल लुक देती है तो इसका सेवन आप पनी रोज मरा की जिंदगी में जरूर शामिल करें इसे और हरे पतेदार सबजी जरूर खाएं टिप नमबर टू फ्लेक सीड्स का सेवन फ्लेक सीड्स हमारी तवचा को यंग रखने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होता है क्यूंकि इसमें ओमेगा थ्री पाया जाता है ओमेगा थ्री को पूरा करने के लिए मचली का तेल और मचली के कैपसूल भी मिलते हैं लेकिन ये हर किसी को पसंद नहीं होते तो फ्लेक सीड्स एक बहुत अच्छा आप्शन है अलसी के बीच का सेवन करने से हमारी स्किन बहुत ज़्यादा टाइट रहती है ये आखों की रोशनी को भी मजबूत बनाये रखता है आपको डेली दो चमच फ्लेक सीड्स खाने से ओमेगा थ्री पूरी मात्रा में मिल जाता है क्योंकि ये ओमेगा थ्री का बहुत बड़ा सोड्स होता है तो आपको एक एक चमच सुभवे शाम फ्लेक सीड्स का अलसी की बीच का सेवन करना है और उपर से आप एक ग्लास पानी पी लीचिए अगर आप ऐसा रेगलर वान मान तक भी करते हैं तो आपके स्किन में जुर्डियां रिंकल्स नहीं पड़ी साथ ही आपको 13 ग्रेम्स के आस पास ओमेगा 3 मिल जाता है जिससे आपकी बोड़ी भी हेल्दी रहती है टेप्स नमबर 3 दूद का सेवन दूद हमारी स्किन के लिए ही नहीं बलकि आवर ओल हमारी हैल्स के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशल होता है ज्यादा तर लोग दूद का सेवन नहीं करते इसी वज़ा से उनमें केल्शियम की कमी और बहुत सारी विमारियों का उन्हें सामना करना पड़ता है दूद वो आहार है जो हमारी बॉड़ी में केल्शियम का सबसे बड़ा सोर्स होता है साथ ही हमारी स्किन को भी इंप्रूव करने में मदद करता है तो आपको अपनी स्किन को यंग बनाये रखने के लिए और हल्थ को इंप्रूव करने के लिए डेली एक ग्लास बूद में एक चमच बादाम प्रोगन शिरीन मिला कर इसका सेवन करना है ये ना सिर्फ आपकी हल्थ के लिए अच्छा है बलकि आपके स्किन, आपके बालों के लिए और आपकी आँखों की रोश्णी को बढ़ाने के लिए बहुत ज्यादा फायदे मन्द है इसका सेवन करने से आपको बहुत सारे फायदे होंगे तो आप इसका 7 जरूर करें टिप्स नमबर 4 आमले का मुरब्भा सुभा खाली पेट आमले का मुरब्भा खाने से तबचा इतने खुबसूरत और यंग होने लगती है कि इसका रिजल्ट आपको एक महीने में ही दिखने लगता है ये आपकी पुरी बोडी के साथ साथ बालों को काला करने के लिए आँकों की रोश्णी को बढ़ाने के लिए और आपके स्किन को यंग रखने के लिए दिल से जुड़ी सबी विमार्यों को दूर करने के लिए तो आप आमले का मुरभभा भी जरूर खाएं टिप्स नमर फाइड ये आप कुछ टिप्स अफॉर्ट नहीं कर पाते हैं तो एक सिम्पल टिप से स्किन को यंग बनाने के लिए आप टमाटर का सेवन जरूर करें टमाटर खाने से स्किन हेल्थी रहती है क्योंकि इसमें पाने पीने का सेवन फल्वे फलो का जूस पीने से हमारी तो यंग रहती है और ज्यादा स्ट्रेस में नहीं रहना चाहिए क्योंकि चिंता इंसान को बोढ़ा कर देती है तो फ्रेंग ये थे कुछ इंपोर्टेंट टिप्स जिने फॉलो करके आप अपनी स्कीन को और खु आमिल कर ले तो थैंक यू सो मच पर वचिंग दिस वीडियो